प्रधानमंत्री आवास योजना के माध्यम से nagpur शहर के लोगों को आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग को आवास प्रदान किया जाएगा, ऐसा आश्वासन nagpur जिले के संरक्षक मंत्री डॉक्टर नितीन राऊत ने दिया। वे उत्तर nagpur में नारी, वंजारा और कलमना पानी की टंकियों के उद्घाटन के अवसर पर बोल रहे थे। उत्तर nagpur में नारी, वंजारा और कलमना और वर्धा मार्ग पर चिस भवन में पानी की टंकियों का उद्घाटन पालक मंत्री नितीन राऊत के हाथों किया गया। इस दौरान कलमना में जलकुंभ के उद्घाटन समारोह में बोलते हुए डॉक्टर राउत ने कहा कि अविकसित क्षेत्रों के विकास के लिए विभिन्न योजनाएं चलाई जा रही है। इन पानी की टंकी के निर्माण पर करोड़ों रुपए खर्च किए गए हैं, जिसमें से एक लाख से अधिक लोगों को पानी की आपूर्ति होगी। इन पानी की टंकियों का निर्माण जवाहरलाल नेहरू शहरी पुनर्निर्माण मिशन के तहत nagpur सुधार प्रणय द्वारा किया गया है। इस अवसर पर नासुप्रा के अध्यक्ष मनोज कुमार सूर्यवंशी, नासुप्रा की मुख्य अभियंता लीना उपाध्याय, कार्यपालक अभियंता संजय पोहेकर उपस्थित थे। उस समय बोलते हुए डॉक्टर राउत ने कहा कि वंजारा और नारा में कलमना के साथ पानी की टंकियों का उद्घाटन किया गया है, जो क्षेत्र में कई दिनों से मांग को पूरा कर रही है। तीनों टैंकों से प्रतिदिन 50 लाख मीटर पानी की आपूर्ति होगी। यह सब हिस्सा अविकसित है। नागरिक सुविधाएं अभी तक पूरी नहीं हुई है। इस क्षेत्र में नगर सेवकों और अन्य जनप्रतिनिधियों द्वारा कई कार्यों की मांग की गई है। इन मांगों को पूरा करने का प्रयास किया जा रहा है। प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लोगों को आवास उपलब्ध कराने का प्रस्ताव करेंगे। मैं इस क्षेत्र के सर्वांगीण विकास के लिए प्रयासरत रहूंगा। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहर के साथ दिशा हटवार, BCN news, nagpur.